2.2। देखो यार बच्चों, लास्ट क्लास में हम लोगों ने इलेक्ट्रोड पोटेंशियल किया था, ध्यान है आप सबको, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल किया था। और आज ये रिकॉर्डेड लेक्चर है। कल मैंने आपसे कहा था कि आपको एक रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेगा, ठीक है, तो वही एक रिकॉर्डेड लेक्चर है और टेंशन ना लो, छोटा लेक्चर होगा, परेशान ना हो। लास्ट क्लास में हम लोगों ने ये बातें डिस्कस की थी। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है ये बताया, कितने टाइप का होता है ये बताया कि ऑक्सीडेशन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है, रिडक्शन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है। फिर आपको स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बताया कि स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है, वो भी दो तरह का होता है, standard electrode potential, oxidation standard electrode potential, reduction standard electrode potential. यहां तक की बातें लास्ट क्लास में हम लोगों ने कर ली थी। अब इसके आगे की बातें आज हम लोग स्टार्ट करेंगे, इसके आगे का टॉपिक आज हम लोग स्टार्ट करेंगे। क्लियर है? ये बात तो समझ में आ गई ना कि कहां तक की बातें हम लोगों ने कर ली थी, कहां तक की बातें हम लोगों ने कर ली थी। तो चलो अब इसी के आगे की बात स्टार्ट करता हूं, जरा ध्यान दीजिए। अब जो मैं सीएसडी बताने जा रहा हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इससे पहले कि आप सीएसडी नंबर बताएं, तो वैसे तो आप सीएसडी नंबर बता देते थे यार, अब रिकॉर्डेड में सीएसडी नंबर दिक्कत ये है कि बताओगे कैसे, है ना, तो तुक्का मारते हैं बैठ के। लास्ट क्लास में जो सीएसडी नंबर हुआ होगा, अभी तक लास्ट क्लास में शायद कोई सीएसडी ना दिया हो क्योंकि थ्योरी चल रही थी, है ना। ट्रिकल पॉइंट मतलब जो कॉन्सेप्चुअल पॉइंट है वो अब आना स्टार्ट हुए। तो आई थिंक लास्ट क्लास में आप लोगों को जो भी सीएसडी नंबर रहा होगा, याद नहीं है मेरे को यार, मैं अपनी तरफ से लिख देता हूं, आप लोग देख लीजिएगा। जहां तक मुझे लगता है बारह तेरह नंबर सीएसडी तक पहुंच गया होगा, ठीक है। तो मैं ट्वेल्व नंबर लिख रहा हूं, आप अपनी तरफ से सेट कर लीजिएगा। अब जरा इस बात को गौर से समझिए, सीएसडी नंबर ट्वेल्व क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, अच्छे से समझिएगा। देखो पहला पॉइंट, जो बच्चों इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है, ये देखो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो होता है वो हमारा एक इंटेंसिव प्रॉपर्टी होता है। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो होता है वो हमारा एक इंटेंसिव प्रॉपर्टी होता है। इंटेंसिव प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है, जिनको आप ऐड नहीं कर सकते हो, जिनको आप ऐड नहीं कर सकते हो। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल एक इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, नॉट एडिटिव इन नेचर, जिनको आप ऐड नहीं कर सकते हो। तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल एक इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, ठीक। पहला पॉइंट, पहला पॉइंट क्या है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल एक इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। और दूसरा पॉइंट, गिब्स फ्री एनर्जी, ये थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ाया था। ये कैसा है, एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। जितनी तरह की भी एनर्जी है वो सब की सब एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। याद है, याद है कि नहीं? याद होना बहुत जरूरी है बच्चों। Additive in nature, additive in nature, और आप इसको ऐड कर सकते हो, आप इसको ऐड कर सकते हो। तो एक पॉइंट यह है कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, इसको ऐड नहीं कर सकते। Gibbs free energy extensive property है, इसको ऐड कर सकते हो। अब अगला पॉइंट, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल एक स्टेट फंक्शन भी है। क्या है? स्टेट फंक्शन भी है। तो बच्चों ने कहा इसका मतलब क्या है, स्टेट फंक्शन है, और गिब्स फ्री एनर्जी भी स्टेट फंक्शन है।
थर्मोडायनेमिक्स में याद है पढ़ाया था कि पाथ फंक्शन कौन कौन से होते हैं, work, heat, heat capacity. Work, heat, heat capacity path function है, बाकी सब स्टेट फंक्शन है। तो देखो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल एक स्टेट फंक्शन है, इसका मतलब समझते हो? इसका मतलब मैं समझाता हूं आपको बहुत अच्छे से। जैसे देखो जेड एन सॉलिड से Z N plus two equals, देखो ये क्या है, जीरो से प्लस टू, तो ये ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो इसका पोटेंशियल क्या होगा, oxidation standard oxidation potential suppose करो एक्स वोल्ट है, इसका स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कितना है, एक्स वोल्ट। तो यदि किसी ने हमसे इसका पोटेंशियल पूछा, इसके उल्टे सेल का, ये देखो ये रिडक्शन हो गया, अपोजिट लिख दिया आपने, और किसी ने इसका पोटेंशियल पूछा तो आप अपने आप बता सकते हो प्लस एक्स वोल्ट। क्यों? क्योंकि ये स्टेट फंक्शन है। क्यों? क्योंकि ये स्टेट फंक्शन है। यदि स्टेट फंक्शन है तो इनिशियल और फाइनल फिक्स है, तो वैल्यू फिक्स है। तो बच्चों ने कहा मतलब, मैंने कहा बेटा मतलब ये है, गौर समझो, गौर समझो, आप कहां से कहां तक गए, जेड एन से जेड एन प्लस टू तक गए। कहां से कहां तक गए, जेड एन से जेड एन प्लस टू तक गए। इसको आपने क्या बोला, ऑक्सीडेशन, और इसके पोटेंशियल को आपने बोला स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, जिसकी वैल्यू आई एक्स वोल्ट। अब उल्टा हो, अभी आप ऐसे गए थे, अब आप ऐसे आ रहे हो, तो देखो इनिशियल और फाइनल फिक्स है ना, इनिशियल ये फाइनल ये, इसके लिए भी इनिशियल ये फाइनल ये, तो वैल्यू भी सेम होगी। क्यों? क्योंकि ये स्टेट फंक्शन है। मगर अब प्रोसेस बोला क्या जाएगा, रिडक्शन, और वैल्यू क्या आएगी, जस्ट अपोजिट साइन के साथ। ये देखो, इसका मतलब समझ गए क्या? यदि किसी हाफ सेल का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल आपको पता है तो तुम ये मान लो उसी हाफ सेल का, उसी हाफ सेल का रिडक्शन पोटेंशियल भी आपको पता है, बस साइन चेंज करना है, बस साइन चेंज करना है। तो ध्यान रखिएगा, ये जो स्टेट फंक्शन होने का मतलब समझ रहे हो, एक पर्टिकुलर हाफ सेल का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और रिडक्शन पोटेंशियल दोनों न्यूमेरिकली इक्वल होते हैं विद अपोजिट साइन। क्यों? क्योंकि स्टेट फंक्शन है। उसी हाफ सेल का ध्यान रखिएगा, एक हाफ सेल का ऑक्सीडेशन दूसरे हाफ सेल का रिडक्शन इक्वल नहीं होते हैं। उसी हाफ सेल का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल उसी हाफ सेल का रिडक्शन पोटेंशियल आपस में इक्वल विद अपोजिट साइन होते हैं। जैसे ये देखो, उसी हाफ सेल का ऑक्सीडेशन उसी हाफ सेल का रिडक्शन आपस में इक्वल है विद अपोजिट साइन। क्यों है? क्योंकि वो स्टेट फंक्शन है, क्योंकि वो स्टेट फंक्शन है, वो स्टेट फंक्शन है। तो ये बहुत बड़ा पॉइंट है, हम लोगों के बहुत काम आएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसका मतलब हुआ कि यदि हमें कहीं पर, यदि हमें कहीं पर रिडक्शन पोटेंशियल दिया है तो तुम अपने आप समझ जाओ उसी हाफ सेल का ऑक्सीडेशन भी तुम्हें पता है, उसी हाफ सेल का ऑक्सीडेशन भी पता है। जैसे मैं एक क्वेश्चन देता हूं, आंसर बताइए, ठीक है। देखिए एक आपको मैंने हाफ सेल दिया इस तरह से, copper plus two equals plus two electron copper solid. अब इसका आपको स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल दिया है माइनस वन पॉइंट फाइव टू, ठीक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो मैंने कहा calculate oxidation potential of standard oxidation potential, calculate standard oxidation potential of copper solid to copper plus two half cell.
ऑप्शन है आपके पास, ठीक है, plus 1.52 electron volt, minus 1.52 electron volt, ठीक है, 0 electron volt, none of these. अब बताइए आंसर क्या आएगा? बताओ बच्चों, बताओ बच्चों आंसर क्या आएगा, बताइए सब लोग जल्दी बताइए, मैं एक गिलास पानी पीता हूं थोड़ा सा। आंसर बताइए क्या आएगा, आंसर बताइए क्या आएगा आंसर। तो अब जरा देखो यार बच्चों, ये जो हाफ सेल है इसका जस्ट अपोजिट वो वाला हाफ सेल है, चेक करो, तो बस साइन चेंज कर दो, वैल्यू वही रहेगी। बस आपको क्या करना है, साइन चेंज कर देना, वैल्यू यही है। तो इसका मतलब हुआ यदि किसी का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पता है तो इसका मतलब उसका रिडक्शन पोटेंशियल भी आपको पता है। अब और आगे आओ, गौर से बात को समझिए, गौर से बात को समझिए, है ना। देखो हमारे पास ये बात आई और मैंने इसको इस तरह से बताया और समझाया। क्लियर है? क्लियर है? बच्चों ने कहा हाँ क्लियर। ये पॉइंट अब क्लियर है ना? बच्चों ने कहा बिल्कुल क्लियर है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अच्छा, तो अब अगला पॉइंट बताता हूं, गौर से समझिएगा। अगला पॉइंट क्या है, गौर से देखिए, वो क्या होता है, वो ये है, relation between, between Gibbs free energy and electrode potential, electrode potential. अब देखो गिब्स फ्री एनर्जी और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के बीच में क्या रिलेशन होता है, अब आप इसको देखिए। तो बच्चों रिलेशन होता है delta G equal to minus N F E. अब ये क्या है, delta G equal to minus N F E, where, आप चाहोगे कि मैं इसके बारे में कुछ बताऊं तो देखो वेयर डेल्टा जी क्या है, डेल्टा जी है Gibbs free energy of, sorry बच्चों, अब देखो बच्चों, ओहो थोड़ा सा कोल्ड हो गया है, है ना बच्चों, और कोई बात नहीं है। देखिए डेल्टा जी क्या है, Gibbs free energy of half cell, यदि हाफ सेल है तो हाफ सेल और पूरा सेल है तो पूरा सेल, ठीक है। एंड एफ क्या है, ये कांस्टेंट है जिसको बोलते हैं फराडे कांस्टेंट, फराडे कांस्टेंट, और इसकी वैल्यू होती है 1 फराडे इक्वल टू 96500 कूलाम, ठीक है। ई क्या है, ई है electrode potential, electrode potential of half cell. यदि हाफ सेल है तो हाफ सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और पूरा सेल है तो पूरे सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। मतलब, मतलब ये है, यदि आपने यहां पर, अच्छा एन तो लिखना भूल ही गया, पहले एन बता देता हूं। एन क्या है, total number of mole of electron transfer transfer in oxidation oblique reduction, total number of mole of electron transfer in oxidation oblique reduction या सेल रिडक्शन प्रोसेस। ऑक्सीडेशन या रिडक्शन प्रोसेस में कितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं उसको। तो बच्चों ने कहा सर थोड़ा सा करके बताइए, अप्लाई करके दिखाइए। तो मैंने कहा थोड़ा अप्लाई करके आपको दिखाता हूं। जैसे ये देखो बच्चों, ये हमारे पास एक हाफ सेल है, ठीक है, Z N solid two Z N plus two equals two electron, और इसका रिडक्शन पोटेंशियल है, हम सॉरी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है माइनस, ठीक है, अ, one point seven six electron volt. अब यदि मुझे इसका जी निकालना है तो कैसे निकलेगा? G equal to delta G equal to minus N F E. अब देखो जब यहां ऑक्सीडेशन रखोगे तो ये ऑक्सीडेशन आएगा, तो आपने क्या रखा? ऑक्सीडेशन पोटेंशियल रखा, तो डेल्टा जी भी किसका आएगा? ऑक्सीडेशन पोटेंशियल का आएगा। अब एन की वैल्यू निकालो, एन की वैल्यू क्या है? कितने इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहे हैं ऑक्सीडेशन या रिडक्शन में, कितने इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहे हैं? दो। F nine six five double zero, nine six five double zero. E की वैल्यू वन पॉइंट सेवन सिक्स, ये देखो आ गया। ई की वैल्यू क्या है? वन पॉइंट सेवन सिक्स। अब आप इसको सॉल्व कर लो, ये वैल्यू आ गई, ठीक है, जूल में आएगी ऐसे। तो इस तरह से आपको वैल्यू डालनी है। ये देखो बच्चों ने कहा नहीं सर एक क्वेश्चन पूछ लो, मैंने कहा चलो एक क्वेश्चन पूछ लेते हैं, बताइए सब लोग इस क्वेश्चन का आंसर कि क्या आ रहा है, ठीक है। देखिए मैंने कहा calculate delta G standard of given half cell, ठीक है, दिया क्या है देख लीजिए, copper plus two equals two electron copper solid, और स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल इज, ठीक है, माइनस एक्स वोल्ट। अब बताओ इसकी वैल्यू कितनी आएगी? तो मैंने आपको ऑप्शन दिए, देखो बताइए बच्चों, मैंने आपको ऑप्शन दिए, ठीक है, पहला ऑप्शन दिया टू एफ, दूसरा ऑप्शन दिया माइनस टू एफ एक्स, तीसरा ऑप्शन दिया प्लस टू एफ एक्स, चौथा ऑप्शन दिया एफ एक्स। ये देखो अब बताओ कौन सा सही है, तो कैसे निकालोगे? उसने क्या पूछा है? डेल्टा जी, तो delta G not equal to minus N F, delta G not. अब ये रिडक्शन है तो यहां रिडक्शन रखोगे, तो एन की वैल्यू कितनी है? दो। पूरे प्रोसेस में कितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं? दो। इलेक्ट्रिकली बैलेंस होना चाहिए, नहीं है तो करोगे, है ना। देखो टोटल दो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं, एफ एफ है, और एक्स की वैल्यू क्या है? माइनस एक्स, तो ये क्या हो जाएगा? प्लस टू एफ एक्स। ऐसा कहीं आंसर है? आंसर क्या आ जाएगा? सी। इस तरह से आप करोगे। अब गौर समझिएगा, इस फार्मूले को थोड़ा सा आपकी वैरायटी में लिख देता हूं। सीएसडी नंबर थर्टीन, देखो बच्चों, इस फार्मूले को आप अच्छे समझिए, इंपॉर्टेंट है, हम लोग इससे खूब क्वेश्चन करेंगे। देखो पहला, ये जनरल फॉर्म है, delta G equal to minus N F E. अब गौर से देखते जाइए, यदि आप यहां पर स्टैंडर्ड लगाओगे तो यहां पर भी स्टैंडर्ड हो जाएगा। जब आपको स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी निकालनी हो तो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल रखना पड़ेगा, स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी निकालनी हो तो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल रखना पड़ेगा, और नॉर्मल गिब्स फ्री एनर्जी निकालनी हो तो नॉर्मल इलेक्ट्रोड पोटेंशियल रखना पड़ेगा। ये देखो, जब आप यहां पर, जब आप यहां पर रिडक्शन पोटेंशियल रखोगे तो रिडक्शन पोटेंशियल का गिब्स फ्री एनर्जी आएगा, और जब यहां पर आप ऑक्सीडेशन पोटेंशियल रखोगे तो ऑक्सीडेशन प्रोसेस की गिब्स फ्री एनर्जी आएगी। ये देखो, और जब यहां सेल पोटेंशियल रखोगे तो पूरे सेल की गिब्स फ्री एनर्जी आएगी। यदि आपने पूरे सेल का पोटेंशियल रख दिया तो पूरे सेल की गिब्स फ्री एनर्जी आएगी। जिसका पोटेंशियल रखोगे उसी की गिब्स फ्री एनर्जी आएगी, ये ध्यान रखना। रिडक्शन का पोटेंशियल रखा तो रिडक्शन प्रोसेस की गिब्स फ्री एनर्जी आएगी, ऑक्सीडेशन का पोटेंशियल रखा तो ऑक्सीडेशन प्रोसेस की गिब्स फ्री एनर्जी आएगी, और सेल का पोटेंशियल रखा तो सेल की गिब्स फ्री एनर्जी आएगी। इतनी बात क्लियर है बच्चों ने कहा सर क्लियर है। अब देखो पॉइंट नंबर नेक्स्ट, इसको जरा समझिएगा बहुत अच्छे से, गौर सुनिएगा, गौर से। किसी, किसी हाफ सेल या फुल सेल, मतलब पूरा सेल, फुल सेल का standard reduction potential, standard oxidation potential या फिर स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट होता है। वो कंसंट्रेशन किसी भी हाफ सेल का, किसी भी हाफ सेल का, किसी भी हाफ सेल का standard reduction potential, standard oxidation potential या पूरे सेल का सेल पोटेंशियल कांस्टेंट होता है। वो कंसंट्रेशन ऑफ स्पीसीज पर डिपेंड नहीं करता, पर डिपेंड नहीं करता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल एक फिक्स कंसंट्रेशन पे निकाला जाता है, ध्यान था, एक मोलर पे निकाला जाता है, तो आप हमेशा उसको एक ही मोलर पे निकालोगे, तो जब कंसंट्रेशन फिक्स तो वैल्यू फिक्स। तो ध्यान रखिएगा, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, रीजन भी लिख देता हूं, standard oxidation potential, standard cell potential, एक पर्टिकुलर सेल, एक पर्टिकुलर हाफ सेल का कांस्टेंट होता है। रीजन क्या है? क्योंकि वो हमेशा कहां पे कंसीडर निकाला जाता है, उसको आप हमेशा वन मोलर कंसंट्रेशन में सॉल्व करते हो, वन मोलर कंसंट्रेशन में एट 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे। स्टैंडर्ड ये इस टेम्परेचर और इस कंसंट्रेशन पे काउंट किया जाता है, वो हमेशा इस कंसंट्रेशन पे काउंट किया जाता है, फिक्स कंसंट्रेशन पे काउंट किया जाता है। तो भैया जब कंसंट्रेशन फिक्स है तो पोटेंशियल भी फिक्स होगा। तो पहला point, standard electrode potential, standard reduction potential, standard oxidation potential, standard cell potential constant होता है, वो फिक्स होता है। मगर चौथ-, चौथा नंबर पॉइंट समझो, मगर यदि इनकी जगह पे स्टैंडर्ड ना लगा हो, ये देखो ये सब वेरिएबल होते हैं, ये क्या है, डिपेंड करते हैं, depend upon concentration of species, जो भी सेल में स्पीसीज यूज हो रही होंगी, प्रेशर, इन सब पे डिपेंड करता है। तो कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करेगा, प्रेशर पे भी डिपेंड करेगा, एंड टेम्परेचर, और टेम्परेचर पे भी डिपेंड करेगा, और टेम्परेचर पे भी डिपेंड करेगा। समझ रहे हो? यदि स्टैंडर्ड है तो वो कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करेगा, प्रेशर पे डिपेंड नहीं करेगा, और टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करेगा, क्योंकि पर्टिकुलर टेम्परेचर पे काउंट किया जाता है। मगर यदि स्टैंडर्ड नहीं है तो वो सब पे डिपेंड कर रहा है, वो सब पे डिपेंड करता है। बच्चों ने कहा इस पर क्वेश्चन बताओ जैसे हम लोग समझ पाए, तो मैंने कहा देखो जरा, ये देखिए, मैंने एक सिंपल सा आपको क्वेश्चन लिख के दिया, ध्यान दो, इसका कंसंट्रेशन है पॉइंट वन मोलर और ये हाफ सेल है ऐसे। मैंने कहा इफ, और इसकी वैल्यू दी है E cell standard RP minus X volt और E cell RP minus Y volt. Check करिएगा, देखना, if concentration of copper ion equals change 1.1 molar to 1.5 molar, मतलब आपने 5 टाइम्स कर दिया है, 5 टाइम्स इंक्रीज कर दिया है, देन पोटेंशियल, अब देखो, देन सेलेक्ट करेक्ट स्टेटमेंट। पहला, पहला मैं पूछ रहा हूं, ठीक है, बताइएगा, ई स्टैंडर्ड की वैल्यू हमने वही रखी है, ठीक है। दूसरा, E standard does not equal to minus X electron volt. तीसरा, ई आर पी की वैल्यू वही रखी है। चौथा, E R P does not equal to minus Y electron volt. E, A and, and D are correct. बताओ, ये एक क्वेश्चन है, बताओ बच्चों, मैंने ये कहा आपसे, एक हाफ सेल दिया है, उसके कंसंट्रेशन को मैंने चेंज कर दिया है, एक हाफ सेल दिया है, उसके कंसंट्रेशन को मैंने चेंज कर दिया है, और अब मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं कि बताओ उसमें क्या-क्या चेंजेस आएँगे। If concentration of plus two aqueous ion change 5 times, then select the correct statement. Standard value क्या कंसंट्रेशन पर डिपेंड करती है? नहीं, आपने कंसंट्रेशन चेंज किया है, सेल वही है, तो जब सेल वही है तो स्टैंडर्ड वैल्यू वही रहेगी, तो ये तो सही है, जो पहले थी वो अब है, ये गलत हो गया। अब मगर नॉन स्टैंडर्ड वैल्यू चेंज हो जाएगी, क्यों? क्योंकि कंसंट्रेशन पे डिपेंड करती है। ये देखो है, स्टैंडर्ड वैल्यू कांस्टेंट होती है, डिपेंड नहीं करती है, है ना।
तो ये देखो, तो ये वैल्यू चेंज हो जाएगी, इसका मतलब ये सही है, तो आंसर कौन सा सही है, ई। क्यों, ए भी सही है, डी भी सही है, है ना, ए भी सही है, डी भी सही है। तो आपको ध्यान रखना होगा कि कंसंट्रेशन चेंज करने से कौन सी वैल्यू चेंज होगी, कौन सी वैल्यू चेंज होगी और कौन सी वैल्यू चेंज नहीं होगी। फॉर एग्जाम्पल एक और देता हूं, देखो एक ये सेल है अपना, हम लोग डैनियल सेल ही पढ़ रहे थे, ये डैनियल सेल है, ठीक है, इस तरह से इसका ई सेल स्टैंडर्ड ये दिया है, ठीक है, माइनस ई वन बोल्ट, ऐसे। ये देखो, if concentration of Zn ion increases 4 times and concentration of copper ion increases 2 times, then calculate new standard cell potential. Option plus E1 board, option minus 2 times of E1 board, option minus E1 upon 2 board, option minus E1 board. अब बताओ क्या होगा। कोई हमारे पास सेल था, उस सेल के आपने, उस सेल का पोटेंशियल कितना है, minus E one electron volt है। आपने क्या किया, कंसंट्रेशन ऑफ कॉपर को 4 टाइम्स किया और sorry concentration of Zn ion को 4 टाइम्स किया और कंसंट्रेशन ऑफ कॉपर आयन को 2 टाइम्स किया। अब नया सेल पोटेंशियल पूछ रहे हो, तो क्या ये, गौर सुनिएगा, क्या ये ई लिखा है या ई स्टैंडर्ड लिखा है? क्या ये ई लिखा है, ई ऑफ सेल लिखा है या ई स्टैंडर्ड ऑफ सेल लिखा है? तो बच्चों ने कहा सर ये ई स्टैंडर्ड ऑफ सेल लिखा है, तो ई स्टैंडर्ड ऑफ सेल तो डिपेंड ही नहीं करता है, आंसर ये आएगा। ई स्टैंडर्ड ऑफ सेल तो कंसंट्रेशन पे डिपेंड ही नहीं करता है, आंसर ये आएगा। ई स्टैंडर्ड ऑफ सेल तभी चेंज होगा, ई स्टैंडर्ड ऑफ सेल तभी चेंज होगा जब, जब सेल चेंज हो जाए, और सेल तो वही है, सेल तो वही है, आपने सिर्फ कंसंट्रेशन चेंज किया है, तो आंसर क्या आएगा, ये आएगा। क्लियर है? क्लियर है। अब किसी बच्चे ने कहा सर आपकी बात हम मान गए कि आप क्या कह रहे हो, बस मुझे एक बात बताओ। मैंने कहा क्या, पूछो। तो बच्चे ने कहा सर एक बात बताओ, आपने कहा ई जो है, आपने कहा ई जो है वो कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है, ई स्टैंडर्ड कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता। मैंने कहा हाँ। तो उसने पूछा कैसे डिपेंड करता है, यदि हम कंसंट्रेशन को दुगना करेंगे तो ई स्टैंडर्ड कितने गुना चेंज होगा, ये हमको कैसे पता चलेगा, कोई रिलेशन तो बताओ, कोई रिलेशन तो बताओ। तो जरा देखो इसके लिए क्या हुआ, इसके लिए आई nernst equation. Nernst equation क्या करती है, ये बताती है कि जब आप कंसंट्रेशन चेंज करोगे तो ई स्टैंडर्ड, सॉरी ई कितना चेंज होगा, ई कितना चेंज होगा ये बताती है। तो ये क्या बताती है जरा देखो, क्या electrode potential या फिर E cell change when concentration of species change. जब आप सेल के या हाफ सेल की स्पीसीज का कंसंट्रेशन चेंज करोगे तो ई सेल या हाफ सेल पोटेंशियल कितना चेंज होगा। तो उसके लिए इक्वेशन जरा देखो क्या होती है, E equal to E standard minus, देखो यहाँ से चालू होती है, आप चाहो तो यहाँ से भी लिख सकते हो, delta G equal to delta G standard plus R T L N Q C. ये आपको मैंने केमिकल इक्विलिब्रियम में पढ़ाई थी ये इक्वेशन, इसको हेम हर्टज इक्वेशन बोलते हैं। अब इसकी वैल्यू डाल दो एन एफ ई, इसकी वैल्यू डाल दो N F E standard R T L N Q C. अब एन एफ से डिवाइड कर दो माइनस एन एफ से, तो देखो जब माइनस एन एफ से डिवाइड कर दोगे तो ये आ जाएगा ये एल एन क्यू सी। तो ये देखो हमारी इक्वेशन है, वेयर कौन कौन क्या क्या है, वेयर तो आप सभी जानते हैं कौन कौन क्या क्या है। ई क्या है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, यदि हाफ सेल है तो हाफ सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, और पूरा सेल है तो पूरे सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। और ई स्टैंडर्ड क्या है, standard electrode potential, standard electrode potential, standard electrode potential. यदि हाफ सेल है तो standard electrode potential of reduction, standard electrode potential of oxidation, और यदि पूरा सेल है तो standard electrode potential of cell, ठीक है। और क्यूसी क्या है, क्यूसी है हमारा क्वेटेंट रेशियो। और क्या रह गया, एफ क्या है, एफ फराडे कांस्टेंट है, और एक फराडे की वैल्यू कितनी होती है, nine six five double zero coulomb. N क्या है, N number of electron transfer है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर। और क्या रह गया, टी टेम्परेचर है, टी क्या है, टेम्परेचर है। ये देखो अब इसमें बहुत सारी चीजें कांस्टेंट है। आर क्या है, गैस कांस्टेंट है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। आर क्या है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है। ये देखो, तो अब गौर से बातों को जरा समझिए कि हमको इस चीज को कैसे करना है, ध्यान दीजिएगा बच्चों, ठीक है। इसमें से आर कांस्टेंट है, ठीक है, एफ कांस्टेंट है, तो हम क्या करते हैं, इसमें वैल्यू डाल देते हैं। क्या वैल्यू डालते हैं, देखो एफ की वैल्यू डाल दी nine six five double zero coulomb, R की वैल्यू डाल दी eight point one, sorry eight point three one four joule, Mole inverse kelvin inverse, और टी की वैल्यू डाल दी 298 केल्विन, मतलब 25 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर। आपने ये वैल्यू डाल दी, पानी पी लूँ यार बच्चों, आपने ये वैल्यू डाल दी, ठीक है। तो जब ये वैल्यू डाल दोगे तो ये फार्मूला देखो कैसे हो जाता है, E E standard minus point zero five nine one upon N log Q C. तो इसको आप इजी फॉर्म में ये लिख लेते हो, मगर ये जो फार्मूला है ये वैलिड है जब टेम्परेचर 298 हो। भाई ये चीज तो कांस्टेंट है, मगर टेम्परेचर थोड़ी कांस्टेंट है, टेम्परेचर तो हम अलग अलग रख सकते हैं ना। तो ये फार्मूला क्या है, एट 298 केल्विन टेम्परेचर पर अप्लीकेबल है, ये यूनिवर्सल फार्मूला नहीं है। तो यूनिवर्सल फार्मूला कौन सा है, तो गौर से देखो, C H D O, C H D number 14। देखो रिलेशन किस चीज का है, रिलेशन है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल एंड कंसंट्रेशन। क्या रिलेशन है, E equal to E standard, E equal to E standard minus, गौर सुनिएगा, माइनस, ठीक है, R T upon N F L N Q C. ये यूनिवर्सल फार्मूला है, ये यूनिवर्सल फार्मूला है। ये किसके फॉर्म में है, एल एन के फॉर्म में, और ये किसके फॉर्म में है, ये बच्चों है लॉग के फॉर्म में। ये यूनिवर्सल फार्मूला है, ये किसी भी टेम्परेचर पे एप्लीकेबल है, क्योंकि यहाँ तुमने टेम्परेचर की वैल्यू नहीं डाली है। ये देखो, जब आप वैल्यू डाल देते हो तो ये फार्मूला ऐसे आ जाता है, लॉग क्यूसी, ये लॉग हो जाता है, लॉग लिख देता हूँ, अच्छा लॉग लिखा है, ठीक है, लॉग ही लिखा है, लॉग ये आ जाता है ऐसे। ये देखो बच्चों, अब ये जो फार्मूला है ये एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे वैलिड है एट 298 केल्विन या 25 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर। क्यों? जब तुमने इसको सॉल्व किया है तो टेम्परेचर की वैल्यू डाल दी है 298। तो यदि टेम्परेचर क्वेश्चन में दिया जा रहा है और वो 298 नहीं है तो बेटा ये वाला फार्मूला लगे, लगेगा क्वेश्चन सॉल्व करते समय। और यदि टेम्परेचर क्वेश्चन में नहीं दे रहा है या टेम्परेचर 298 है तो तुम डायरेक्ट ये यूज कर सकते हो। और इसमें क्यूसी क्या है, जो क्वेश्चन रेशियो, क्वेश्चन रेशियो आप जानते ही हो, concentration of product upon concentration of reactant, ये है जो पहले निकालते थे वही है। तो बच्चों ने कहा सर इस पर क्वेश्चन कैसे आएँगे, तो मैंने कहा चलो करते हैं। देखिए ये हमारा एक डैनियल सेल है, ऐसे, ये हमारा क्या है, डैनियल सेल, इस तरह से, ठीक है। ये देखो, सॉरी बच्चों, और इसका सेल पोटेंशियल है E cell equal to E one. गौर सुनते जाइएगा। अब मैंने क्या किया, if concentration of Zn ion increases 4 times, then value of E cell equal to E2. Select correct relation between E1 and E2. पहला, E1 और E2 आपस में बराबर है। दूसरा, E1 बड़ा है, E2 छोटा है। तीसरा, E1 छोटा है, E2 बड़ा है। चौथा, नन ऑफ दीज। अब देखो कैसे करोगे। पहले तो ये देखो कि ये ई सेल दिया है या ई सेल स्टैंडर्ड दिया है। यदि ई सेल स्टैंडर्ड दिया है तो वो तो कंसंट्रेशन पे डिपेंड ही नहीं करता है, वो तो एक कांस्टेंट वैल्यू होती है, आप चाहे जितना चेंज करो वैल्यू में चेंज आएगा ही नहीं। तो क्या मेरे दोस्त ये ई सेल स्टैंडर्ड है? नहीं, नॉट नहीं लगा है। क्या ये ई सेल स्टैंडर्ड है? नहीं, नॉट नहीं लगा है। इसका मतलब कंसंट्रेशन चेंज किया है तो वैल्यू इसकी चेंज होगी। अब कितनी होगी, बढ़ेगी या घटेगी, तो अब इक्वेशन बताएगी। जबकि यही क्वेश्चन मैंने कुछ देर पहले किया था, ये देखो वही क्वेश्चन किया, Zn के कंसंट्रेशन को 4 टाइम्स इंक्रीज किया, वैल्यू कितनी थी, E one इलेक्ट्रॉन वोल्ट थी, मगर वो स्टैंडर्ड था। नई वैल्यू भी कितनी आई, E one इलेक्ट्रॉन वोल्ट आई। क्यों? क्योंकि तुमने नया स्टैंडर्ड पूछा था, और स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल चाहे वो सेल का हो चाहे वो हाफ सेल का हो, कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता, तो जो वैल्यू थी वही वैल्यू आई। मगर अब मैंने क्या किया है, अब मैंने सेल पूछा है तो वैल्यू चेंज होगी। अब कितनी चेंज होगी, तो देखो आप सेल का निकाल रहे हो तो हर जगह पे सेल सेल हो जाएगा, minus zero point five nine five nine को ये कर दिया, एन लॉग क्यूसी। तो पहले कितना था, ई वन था, तो वैल्यू ये थी। एन की वैल्यू कितनी है, 2। चाहो तो रखो चाहो तो ना रखो। क्यों? 2 इलेक्ट्रॉन का रिडक्शन हो रहा है टोटल, और टोटल 2 इलेक्ट्रॉन का ऑक्सीडेशन हो रहा है। जितने इलेक्ट्रॉन का रिडक्शन होगा उतने ही इलेक्ट्रॉन का ऑक्सीडेशन होगा। टोटल इलेक्ट्रॉन गेन और टोटल इलेक्ट्रॉन रिलीज बराबर होते हैं, तो जितने इलेक्ट्रॉन का ऑक्सीडेशन होगा उतने ही इलेक्ट्रॉन का रिडक्शन होगा बैलेंस सेल में। तो आपने क्या किया, ये लिखा। अब लॉग क्यूसी की value concentration of product upon concentration of reactant. Solid के कंसंट्रेशन को लिखोगे नहीं तो ये लिखा जाएगा, ये नहीं लिखा जाएगा, ये लिखा जाएगा, ये नहीं लिखा जाएगा। अब ये इक्वेशन थी। अब आपने Zn के कंसंट्रेशन को 4 टाइम्स कर दिया। अब ये बताओ ई स्टैंडर्ड की वैल्यू यही लिखे कि कुछ नहीं लिखे? ई स्टैंडर्ड की वैल्यू सेम रहेगी कि चेंज होगी? सेम रहेगी। तो जो पहले थी वही अभी भी है, क्योंकि वो तो कंसंट्रेशन पर डिपेंड ही नहीं करती। आपने क्या किया, इसके कंसंट्रेशन को 4 टाइम्स कर दिया।
ये देखो, आपने वैल्यू बढ़ाई है, फोर टाइम्स कर दिया तो वैल्यू ज्यादा आएगी, तो आप वैल्यू बढ़ा रहे हो और वैल्यू बढ़ा रहे हो तो वैल्यू इसकी कम हो जाएगी क्योंकि ये माइनस है, आपने माइनस वाली वैल्यू इंक्रीज की है, है? तो आपने माइनस वाली वैल्यू बढ़ा दी तो ये वैल्यू कम हो गई, इसका मतलब ई वन बड़ा है ई टू छोटा है। क्यों? आपने निगेटिव वैल्यू बढ़ा दी। पहले मान लो पांच माइनस हो रहा था, अब सात माइनस हो रहा है, तो पांच माइनस सपोज करो ये सौ है और पांच माइनस हो रहा था तो नाइन्टी फाइव आ रहा था, तो ई वन की वैल्यू नाइन्टी फाइव थी। अब सात माइनस हो रहा है तो हंड्रेड माइनस अब, अब नई वैल्यू क्या है नाइन्टी थ्री, तो वैल्यू छोटी हो जाएगी ना। आंसर क्या आएगा? आंसर क्या आएगा ये। तो अब देखो कंसंट्रेशन का इफेक्ट आ रहा है, है ना। कंसंट्रेशन क्या कर रहा है, ई सेल में इफेक्ट डाल रहा है। तो मगर इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि वो ई सेल की बात कर रहा है या ई सेल स्टैंडर्ड की बात कर रहा है, ई सेल की बात कर रहा है या ई सेल स्टैंडर्ड की बात कर रहा है। ई सेल की बात कर रहा होगा तो कंसंट्रेशन चेंज होने पर चेंज होगा, प्रेशर चेंज होने पर चेंज होगी। स्टैंडर्ड की बात कर रहा होगा तो नहीं होगा। देखो स्टैंडर्ड वैल्यू अभी भी हमने वही रखी है जो पहले रखी थी, वही देखो बाद में भी रखी है, है? क्योंकि ये कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करती है, ये तो कांस्टेंट होती है किसी पर्टिकुलर सेल की। बच्चों ने कहा ठीक है। अब बच्चों ने कहा सर एक अभी दिक्कत है। मैंने कहा क्या? बच्चों ने कहा सर यार आपने ना एक चीज नहीं बताई, ई सेल निकाला कैसे जाएगा? ई सेल का कंसंट्रेशन के साथ रिलेशन बता दिया, ई सेल का डेल्टा जी के साथ रिलेशन बता दिया, मगर ई सेल का हाफ इलेक्ट्रोड के साथ रिलेशन नहीं बताया, है ना। तो अब जरा इस बात को जरा समझो। अब आपको रिलेशन बताने जा रहे हैं, relation between E cell and E oxidation and E reduction. जरा देखो कैसे निकालते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आया, ई सेल होता क्या है। ई सेल को कहा जाता है EMF of cell, EMF of cell. EMF of cell का मतलब होता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स ऑफ सेल, मतलब ऐसा फोर्स जिससे सेल काम करता है। तो वो कैसे निकलता है, जरा उसकी डिफिनीशन सुनो, होता क्या है, गौर सुनिएगा, ठीक है। ये क्या होता है, maximum electrode potential of cell if, if zero current, zero current apply in cell या रिवर्सिबल सेल।
जिस समय जिस समय सेल में ज़ीरो करंट सप्लाई हो रही होगी, उस समय जो वोल्टेज होगा उसको ईएमएफ ऑफ़ सेल कहते हैं। जिस समय सेल में ज़ीरो करंट सप्लाई हो रही होगी, उस समय जो सेल में वोल्टेज होगा उसको ईएमएफ ऑफ़ सेल कहते हैं। और इसकी वैल्यू होती है ई सेल इक्वल टू, गौर से देखिएगा, E reduction potential of cathode minus E, ठीक है, oxidation potential of anode, sorry, E reduction potential of cathode, E reduction potential of anode, दोनों का रिडक्शन पोटेंशियल मैंने लिखा है। E cell equal to E reduction potential of cathode minus E reduction potential of anode, ये देखो। और जब आप इसको स्टैंडर्ड कर दोगे, ये देखो, तो ये भी सब स्टैंडर्ड हो जाएँगे। E cell standard equal to E reduction potential of cathode, E standard reduction potential of anode. अब यहाँ पर बच्चों को कई कंफ्यूजन होते हैं और बुकों में ये फार्मूला कई तरह से दिया होता है, तो मैं सभी तरह से इसको लिख के दिखाता हूँ, सभी तरह से इसको लिख के दिखाता हूँ। और ध्यान रखिएगा ये सारी बातें सेम है। इस फार्मूले को देखो कितनी तरह से लिखा जा सकता है। सीएसडी नंबर, सीएसडी नंबर 15।